तो भूपेश बघेल ने मोहन मरकाम के बयान का समर्थन किया है। शराबबंदी पर मोहन मरकाम के बयान का समर्थन करते नजर आए हैं सीएम और कहा कि मोहन मरकाम ने कोई गलत बात नहीं की। अधिसूचित क्षेत्रों में सभी के सलाह से यह फैसला होगा। कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में भी यही बात कही है। शराबबंदी को लेकर मोहन मरकाम ने एक बयान दिया था, 60 फीसदी अधिसूचित क्षेत्रों में नहीं हो सकती शराबबंदी, ये कहना था मोहन मरकाम का, जिस पर सफाई देते हुए नजर आए और हिमायत करते नजर आए सीएम भूपेश बघेल।
मोहन मरकाम जी ने कोई गलत बात नहीं की। मैनिफेस्टो भारतीय जनता पार्टी अपना मैनिफेस्टो पढ़ते नहीं, हमारे एक रट्टा मारे हैं, लेकिन हमारे मैनिफेस्टो में आप देख लें अनुसूचित क्षेत्रों को, क्योंकि अनुसूचित क्षेत्र में आपको ग्राम सभाओं से, ग्राम सभाओं में बैठक करके ही कोई फैसला कर सकते हैं, इसलिए उसमें विशेष रूप से उल्लेख किया गया अनुसूचित क्षेत्रों में राय शुमारी करके, तो ये बातें लिखी गई है। तो मोहन मरकाम जी ने कोई गलत बात नहीं कही।
और चलिए आपको वो बयान भी सुनवाते हैं जो शराबबंदी को लेकर मोहन मरकाम ने दिया था। आइए सुनते हैं क्या कुछ कहा था।
साठ प्रतिशत भूभाग अधिसूचित क्षेत्र होता है और हमारे आदिवासियों में मरनी से लेकर नेंग से लेकर हमारे तर्पण की व्यवस्था होती है। और तर्पण चाहे महुआ का फूल का हो चाहे उसका हो सोमरस, आपने देखा हो इतिहास वेद पुराणों से लेकर सब जगह चलता था साहब, आपने सब जगह माँ हाँ अभी तो चल रहा है। हम जो साठ प्रतिशत भूभाग में चल रहा है हमारी संस्कृति में है, हम तो साठ प्रतिशत में तो हम सरकार से कहेंगे कि इन क्षेत्रों में तो संभव नहीं है क्योंकि हमारी संस्कृति में रसा बसा है। रही बात बचा जो चालीस प्रतिशत जो क्षेत्र है, चालीस प्रतिशत में सरकार के ऊपर निर्णय है, सरकार क्या निर्णय लेती है।
और इस पूरी खबर पर हमारे साथ छत्तीसगढ़ से हमारे स्टेट एडिटर आदित्य नामदेव जुड़ गए हैं और उनके साथ कुछ बीजेपी और कांग्रेस के नेता भी हैं। तो आदित्य जी, सबसे पहले सवाल यही उठता है, जब 60 फीसद की बात कर ही दी है कि यहां संभव नहीं है, ऐसे में ये मामला तूल भी पकड़ सकता है, क्या कुछ कहेंगे आप?
देखिए, टेक्निकली रूप से थोड़ा सा समझना पड़ेगा। कांग्रेस का जो घोषणा पत्र है वो बेहद साफ ये कहता है कि अधिसूचित क्षेत्रों को छोड़कर बाकी छत्तीसगढ़ में पूर्ण शराबबंदी की जाएगी। ये उनके घोषणा पत्र 2018 में लिखा हुआ था। अब अधिसूचित क्षेत्र क्या है? देखिए, बस्तर की 12 की 12 सीटें कांग्रेस की झोली में है। सरगुजा जो आदिवासी इलाका है वहां 14 की 14 सीटें कांग्रेस के पाले में है, कांग्रेस के झोली में है। अब अधिसूचित क्षेत्रों में तो किसी प्रकार की शराबबंदी हो नहीं सकती, ये पहले से अंडरस्टूड था, साफ तौर पर घोषणा पत्र लिखा था। लेकिन जो 40% जो बचा हुआ है उसके लिए भी कोई बात नहीं कर रहा है, ना तो मोहन मरकाम बात कर रहे हैं, ना तो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल बात कर रहे हैं। केवल वो 60% जहां पर अधिसूचित क्षेत्र है उसी को पूरी तरह से घुमाया जा रहा है। मेरे साथ कांग्रेस के प्रवक्ता है, मैं सीधा उनके पास चलता हूं, धनंजय सिंह ठाकुर जी। धनंजय जी, 60% का तो चलिए अब पहले आपने घोषणा पत्र में कह चुके थे कि अधिसूचित क्षेत्रों में को छोड़कर बाकी क्षेत्रों में शराबबंदी करेंगे, बाकी क्षेत्रों की भी बात नहीं कर रहे हैं आप।
देखिए, चालीस प्रतिशत जो बाकी क्षेत्र हैं वहाँ सत्तर से अधिक शराब दुकानों को बंद करने का काम हमारी सरकार के दौरान हुआ है। और उसके बाद देखेंगे जो हमने शराबबंदी के लिए कमेटी बनाया है, जिसमें राजनीतिक कमेटी है, सामाजिक कमेटी है, प्रशासनिक कमेटी है। सामाजिक कमेटी का जो गठन हुआ है उसमें जो समाज के प्रमुखों ने सलाह तो दिया है ना कि इन चालीस प्रतिशत क्षेत्रों में अगर शराबबंदी किया जा रहा है तो उसको नोटबंदी की तरह ना किया जाए, उसमें जागरूकता चलाई जाए, क्योंकि पंद्रह साल की जो रमन सरकार के दौरान शराब को जो घर घर तक पहुंचाया गया था, लोगों के जेहन से शराब को बाहर निकालना है। हम शराबबंदी तो चाहते हैं, लेकिन शराबबंदी निश्चित तौर पर सरकार तो कदम बढ़ा चुकी है।
दो साल बचे कर लेंगे।
सत्तर शराब दुकान आप पंद्रह साल में देख लीजिए, रमन सरकार ने शराब दुकान खोलने का काम किया था, हमने सत्तर शराब दुकान बंद किया है और लोगों में जागरूकता आ रही है ना, अवेयरनेस आ रहा है। अगर हम इसमें डिबेट करें शराबबंदी में, ये भी एक प्रकार से जागरूकता है और ये शराबबंदी से जुड़ा हुआ मामला, मामला है, तो लोग सुन रहे हैं और शराब से दूर होते जाएंगे।
चलिए धनंजय जी तो गोल गोल घुमा रहे हैं हमको, हम भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता से बात करते हैं। राजीव जी, महिलाओं ने अधिकतर वोट किया था कांग्रेस को इस बात से कि पूर्ण शराबबंदी होगी। पहले अधिसूचित क्षेत्रों को कह दिया कि इसमें नहीं हो पाएगी, अब चालीस प्रतिशत जो बचा वो उसके लिए भी कोई बात नहीं हो रही, केवल कमेटियां और मांग और दूसरी जगह से बातचीत।
कांग्रेस झूठ के बुनियाद पर है। जैसे इसके पहले भी जुमला साबित हुआ था, ये अभी तीन साल हो गए जुमला देखते देखते, तो अभी पूरी तरह से देखिए, बल्कि मैं तो कहूँगा अभी थोड़े इस चौक के आगे चलिए प्रीमियम शराब की दुकान, थोड़े दूर पे जाएंगे चिप्स शराब की दुकान, थोड़ा सा आगे जाएंगे चौक से आगे देशी शराब की भट्टी। तो लगातार जो हो रहे हैं वो ये हो रहा है कि शराब की दुकानें बढ़ते जा रही है और जो प्रतिशत और आंकड़ों का खेल, वो आंकड़ों का खेल हमें पता है, कहीं पे चार दुकानें ऑफिशियली आप लिख दो और दो दुकानें सस्पेंड कर दो।
आंदोलन क्यों नहीं करते? अब तो मुख्यमंत्री जी भी कह दिए कि भूल जाइए आप, जो सिक्सटी परसेंट है वहां तो हो नहीं सकती, चालीस प्रतिशत की कोई बात हो नहीं रही।
नहीं, आंदोलन होगा, निश्चित रूप से होगा। और खास करके जो छुरेबाजी की घटनाएं हो रही, जो शराब से रिलेटेड जो पारिवारिक कलह की घटनाएं हो रही है, छुरेबाजी हो रही है, तो शराब से रिलेटेड है। इसीलिए छत्तीसगढ़ शराब का गढ़ बन गया, डिस्टिलरी का गढ़ बन गया और अपराध का गढ़ बन गया है। हम आंदोलन करेंगे, निश्चित रहिए। अभी कोरोना काल था, प्रोटोकॉल था, इस बात को लेके हम सड़क से सदन तक की लड़ाई लड़ेंगे और बहुत बड़ी लड़ाई होगी। ये झूठी सरकार, ये फरेबी सरकार, वादा खिलाफी की सरकार, इसका माकूल जवाब जनता के साथ हम खड़े रहेंगे और शराबबंदी का जो मैनिफेस्टो था कांग्रेस का, उसके लिए हम खड़े रहेंगे जनता के साथ और शराबबंदी लेके रहेंगे।
धनंजय जी, महिलाओं ने बहुत तेजी के साथ विश्वास किया था आपका जो पूर्ण शराबबंदी की बात आपने की थी, क्या वो ये लग रहा है कहीं ना कहीं राजनीति में गुम होकर रह गई वो बात है?
नहीं नहीं, महिलाओं ने जो विश्वास किया था उस विश्वास में सरकार तो काम कर रही है। मैंने कहा ना कि सत्तर शराब दुकान हमने बंद किया है। मैं भारतीय जनता पार्टी के मित्र को सुन रहा था, छत्तीसगढ़ में इनकी सरकार रही है, इन्होंने इनके शराब के सरकारीकरण किया गया। मध्य प्रदेश में इनकी सरकार है, घर घर शराब पहुंचा रहे हैं, बियर रखने छूट दे रहे हैं, महिलाओं के शराब की दुकान खोल रहे हैं। आंध्र प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी अभी घोषणा कर रही है।
पूर्ण शराबबंदी का बात नहीं की,
नहीं नहीं, मैं सवाल ये उठता है कि आपने ठीक है तो आप शराब का सरकारीकरण की बात कर रहे हैं, शराबबंदी की बात हमने किया था ना, हम उस वादा को निभा रहे हैं, हमने शराबबंदी के लिए कमेटी गठित की है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का चरित्र उजागर हो चुका है। छत्तीसगढ़ में इनकी सरकार थी, शराब का सरकारीकरण हुआ। मध्य प्रदेश में महिलाओं के लिए शराब दुकान खोल रहे हैं, आंध्र प्रदेश में सरकार बनने के बाद पचास लीटर में शराब देने की घोषणा कर रहे हैं। यह भारतीय जनता पार्टी का
जी
सड़क की लड़ाई लड़ेंगे आप?
चरित्र है।
जी
बिल्कुल सड़क की लड़ाई लड़ेंगे हम। और ये जो बोल रहे हैं सरकारीकरण किया, तो तीन साल से आपकी सरकार, आप क्यों नहीं सरकारीकरण को बंद कर देते?
देखिए, इस चर्चा का कोई अंत नहीं है। कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में साफ कहा था अधिसूचित क्षेत्रों को छोड़कर बाकी पूरी जगह शराबबंदी की जाएगी। तीन साल बीत चुके हैं और अगले दो साल भी बहुत दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा है कि शराबबंदी की ओर सरकार बढ़ रही है। केवल कमेटियों में, बयानों में, बातों में उलझाकर ये पूर्ण शराबबंदी का मुद्दा कहीं ना कहीं छत्तीसगढ़ से खो सा गया है।
जी आदित्य जी, आपका धन्यवाद तमाम जानकारी देने के लिए और बातचीत करवाने के लिए।